हेलो एवरीवन, तब सही बच्चे देख सकते हो पॉलीमर का complete hand written notes finally बन चुका है। अगर आप JEE, W B J E, BITSAT, COMEDK के लिए तैयारी कर रहे हो तो ये नोट्स आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। मैक्सिमम बच्चे इस पर्टिकुलर चैप्टर को स्किप कर देते हैं एंड लास्ट टाइम इनको समझ में आता है नहीं मुझे क्या पढ़ना चाहिए एंड क्या नहीं पढ़ना चाहिए। तो इस नोट्स में आपको वही मिलेंगे जो एग्जाम में पूछे जाते हैं, कुछ भी यहाँ पर स्किप करने वाला चीज़ है नहीं। तो जितना भी कंटेंट है उसको ढंग से पढ़िए एंड सही तरह से यूटिलाइज़ कीजिए। आप सही बच्चों से बस इतना ही रिक्वेस्ट है कि आपके जितने भी फ्रेंड सर्कल है या कोई Whatsapp ग्रुप हो गया या कोई टेलीग्राम ग्रुप हो गया, उसमें ये वीडियो शेयर जरूर कीजिए ताकि आपके जितने भी फ्रेंड्स हैं वो एक्सेस कर सकें। एंड मैं डिसाइड किया हूँ कि इस वीडियो का जो लाइक टारगेट है कम से कम 50 होना चाहिए, ताकि मैं समझ सकूँ कि हाँ आप सही बच्चों के लिए ये जितने भी नोट्स जो कि मैं अपलोड कर रहा हूँ ये सच में हेल्पफुल हो रहा है। इस नोट्स को एक्सेस कैसे करना होगा, तो सिंपली आपको प्ले स्टोर में जाना होगा एंड आपको सर्च करना होगा EDULAVYA। तो जैसे ही आप एप्लीकेशन को इंस्टॉल करते हो एंड ओपन करते हो तो आपको दो तो फोल्डर दिखता है, एक है WBJEE का फोल्डर एंड एक है आई I T JEE का फोल्डर। ठीक है, इन दोनों फोल्डर में आपको केमिस्ट्री का सेक्शन में जाना होगा। ठीक है, तो इसी सेक्शन में ये जितने भी हैंड रिटन नोट्स है ये अपलोड कर रहा हूँ मैं। वैसे इसके पहले मैं नेम रिएक्शन का hand written notes already upload कर चुका हूँ, तो जितने भी केमिस्ट्री के हैंड रिटन नोट्स है आपको सब इसी सेक्शन में ही मिलेगा। एंड मैं बता दूँ कि हम लोग ऑलरेडी DPPs अपलोड कर चुके हैं, ई बुक्स अपलोड कर चुके हैं, तो सारा कुछ आपको एक ही जगह पर मिल रहा है। तो सिंपली आपको इस नोट्स को भी यहाँ से ही मिलेगा। ठीक है, तो चलिए अब जल्दी से डिस्कशन कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि मैंने क्या लिखा है, पॉलीमर। तो पॉली का मतलब होता है मेनी एंड मर का मतलब होता है यूनिट, यानी कि कई सारे यूनिट मिलकर के पॉलीमर बनता है। लाइक आप ये एग्जांपल देख सकते हो पॉलीथीन। ठीक है, तो पॉलीइथिन यानी कि कई सारे इथिन यूनिट मिलकर के पॉलीथीन बनता है। एंड ये कैसे बनता है, तो आप देखिए ये जो है ये एक इथिन है, इसको हम लोग इथिन बोलते हैं। तो देखिए एन संख्यक इथिन मिल करके पॉलीमर बनता है एंड उसको हम लोग पॉलीथीन बोलते हैं। एंड इसका कॉरेस्पॉन्डिंग जो होता है उसको हम लोग बोलते हैं मोनोमर, मतलब कि जिससे वो बन रहा है। तो इसका मतलब हुआ कि एन संख्यक, जैसे मान लीजिए ये एक इथिन मॉलिक्यूल है, ठीक है, तो कई सारे इथिन मॉलिक्यूल यहाँ पर मैंने रख दिया है, ठीक है, एंड सबको अगर मिला दे, सबको अगर जोड़ दे तो एक पॉलीमर बन जाता है एंड उसको ही हम लोग यहाँ पर पॉलीथीन बोल रहे हैं। तो मैं काफ़ी इजी वर्ड में सबको लिखा हूँ, आप देख सकते हो कि मीन्स बहुत सारे इथिन मिला करके एक पॉलीमर बनाते हैं विच इज़ कॉल्ड पॉलीथीन। ठीक है, तो काफ़ी सिंपल लैंग्वेज में आपको सबको समझ में आएगा। तो अगर जनरलाइजेशन की बात करें तो देख सकते हो एम एन को मैंने क्या लिखा है, ऐसे लिख दिया, बस इसको मैंने एक्सपेंड कर दिया है। ठीक है, अब बात करते हैं low density polymer and high density polymer के बारे में। तो देखिए क्वेश्चंस कैसे पूछे जाते हैं, आप जो भी एग्जाम के लिए तैयारी कर रहे हो तो क्वेश्चंस आपसे कुछ इस तरह से पूछा जाएगा कि कौन सा कैटलिस्ट यूज़ किया जाता है लो डेंसिटी पॉलीमर में। तो आप देख सकते हो in presence of traces of oxygen और परऑक्साइड इनिशिएटर, तो ये कैटलिस्ट का नेम है। एंड हाई डेंसिटी पॉलीमर की बात करें तो यहाँ पर जो कैटलिस्ट यूज़ होता है वो है जिगिनर नाटा कैटलिस्ट, इसको हम बोलते हैं टाइटेनियम टेट्राक्लोराइड। तो ये सब आपको याद करना पड़ेगा। इसका स्ट्रक्चर लीनियर होता है, इसका स्ट्रक्चर ब्रांच्ड होता है, ठीक है। ये under high pressure and temperature में बनता है एंड ये under low pressure and temperature में बनता है। इसका यूज देख सकते हो एंड इसका यूज देख सकते हो। तो क्वेश्चंस आपको इन्हीं में से ही पूछा जाएगा। अब बात करते हैं addition polymers and condensation polymer. तो एडिशन पॉलीमर जो होते हैं वो कैसे बनते हैं, formed by repeated addition of monomer molecules possessing double और ट्रिपल बॉन्ड्स, ठीक है। एंड कंडेंसेशन पॉलीमर का मतलब होता है कि यहाँ पर वाटर का एलिमिनेशन होता है, मतलब जब वो प्रोडक्ट बनता है ना तो वाटर एलिमिनेट होता है। अब कौन कौन से एडिशन पॉलीमर होते हैं, कौन कौन से कंडेंसेशन पॉलीमर होते हैं, इसका डिटेल मैं डिस्कशन कर चुका हूँ नेक्स्ट पेज में। तो देखिए एडिशन पॉलीमर को हम लोग चेन ग्रोथ पॉलीमराइजेशन भी बोलते हैं एंड ये फ्री रेडिकल मैकेनिज्म फॉलो करता है। मैं बता रहा हूँ कि हर एक कंटेंट यहाँ पर जो है सब कुछ इंपॉर्टेंट है, कुछ भी स्किप करने वाला चीज़ नहीं है। तो देखिए लेफ्ट साइड में जो है वो है मोनोमर, ठीक है। लेफ्ट साइड में मैं जितना भी लिखा हूँ वो सारे के सारे मोनोमर बोल रहा हूँ एंड जो राइट साइड में है वो सारे के सारे पॉलीमर हैं, ठीक है। तो देखिए लाइक ये देखिए ये क्या है, ये टेट्राफ्लोरोइथिन, इसको हम बोलते हैं टेट्राफ्लोरोइथिन एंड ये जो है इसको हम बोलते हैं टेफ्लॉन। तो टेफ्लॉन हुआ पॉलीमर एंड जो टेट्राफ्लोरोइथिन हुआ वो मोनोमर। तो एन संख्यक टेट्राफ्लोरोइथिन बन करके टेफ्लॉन बनता है, तो इसका मीनिंग ये हुआ, ठीक है। सेम आप देख सकते हो एक्राइलोनाइट्राइल जो कि मोनोमर है एंड उसका जो पॉलीमर है वो है पॉली एक्राइलोनाइट्राइल पी ए एन, ठीक है। तो सारे मोनोमर पढ़ लीजिए एंड उनका कॉरेस्पॉन्डिंग पॉलीमर पढ़ लीजिए। तो ये जो कैटेगरी है ये एडिशन पॉलीमर के कैटेगरी में आता है, ये आपको याद होना चाहिए, ठीक है। तो जितने भी सब पढ़ लीजिए यहाँ पर, ओके। अब देखिए मैं क्या किया हूँ यहाँ पर, देखिए इसका स्ट्रक्चर इंपॉर्टेंट नहीं है। लाइक देखिए मैं क्या लिखा हूँ, one comma three butadiene plus styrene क्या देता है, बूना एस देता है। तो बूना एस का स्ट्रक्चर याद करने का नीड नहीं है। मैं फिर से बता दे रहा हूँ, यहाँ पे मैं वही इंक्लूड किया हूँ जो एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, कुछ भी बेकार कंटेंट ये यहाँ पर इंक्लूड नहीं किया हूँ। उसी तरह one comma three butadiene plus acrylonitrile बन करके बूना एन बनता है, ठीक है। अब यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है। देखिए रबर दो कैटेगरी होता है, एक होता है नेचुरल रबर, एक होता है सिंथेटिक रबर। तो सिंथेटिक रबर और तीन कैटेगरी होता है, Buna S, Buna N and neoprene. तो ये एमसीक्यू के फॉर्मेट में बन सकते हैं क्वेश्चंस।
अब बात करते हैं कंडेंसन पॉलीमर। तो देखिए कंडेंसन पॉलीमर में कई सारे polymers हैं, लाइक पॉलीएमाइड्स। पॉलीएमाइड्स दो तरह के होते हैं, एक है नाइलॉन सिक्स कॉमा सिक्स एंड एक है नाइलॉन सिक्स। तो ये एंड ये, ये दोनों पॉलीमर ही है एंड ये पॉलीएमाइड्स की कैटेगरी में आते हैं। तो पॉलीएमाइड्स के कैटेगरी में दो पॉलीमर आते हैं जिसको हम बोलते हैं nylon six comma six and nylon six. अब बच्चों में क्वेश्चन अराइज होता है कि ये सिक्स कॉमा सिक्स क्या है एंड ये सिक्स क्या है। तो देखो नाइलॉन सिक्स कॉमा सिक्स जब बनता है ना तो यहाँ पर छः कार्बन एटम है, ठीक है, जैसे कि देख सकते हो हेक्सा मिथाइलिन डायमीन, तो टोटल सिक्स कार्बन एटम है। एंड यहाँ पर जो एडिपिक एसिड है तो यहाँ पर भी सिक्स कार्बन एटम है, तो सिक्स कार्बन एटम मिल करके नाइलॉन सिक्स कॉमा सिक्स बनता है, तो इसलिए हम लोग को इसको सिक्स कॉमा सिक्स बोलते हैं। एंड यहाँ पर एक कीवर्ड है स्ट्रॉन्ग हाइड्रोजन बॉन्डिंग। तो क्वेश्चन यही पूछा जाएगा कि स्ट्रॉन्ग हाइड्रोजन बॉन्डिंग कहाँ पर होता है, कौन सा पॉलीमर में होता है। तो ये छोटा छोटा क्वेश्चन बन सकता है, तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि हर एक कंटेंट जो है, हर एक कंटेंट यहाँ पर इंपॉर्टेंट है। तो ये पॉलीमर है। उसी तरह जब नाइलॉन सिक्स बनता है तो यहाँ पर छः कार्बन एटम है, देखो एक दो तीन चार पाँच छः, तो छः कार्बन एटम है तो इसको बोलते हैं सिक्स, ठीक है। एंड यहाँ पर हाइड्रोलिसिस रिएक्शन होता है। क्वेश्चन ये बन सकता है कि nylon six comma six is stronger than nylon six due to high extent of H bonding. तो जहाँ पर हाइड्रोजन बॉन्डिंग होगा वो स्ट्रॉन्गर होगा ही होगा, तो ये भी आपको ध्यान रखना चाहिए। बैकलाइट देख सकते हो, बैकलाइट को हम लोग थर्मोसेटिंग पॉलीमर बोलते हैं। तो फेनॉल और फॉर्मल्डिहाइड मिल करके बैकलाइट बनता है। अब बैकलाइट का स्ट्रक्चर याद करने का नीड नहीं है, बस एग्जाम में यही पूछता है कि वो कौन सा दो चीज़ है जिससे बैकलाइट बनता है, मतलब घुमा फिरा के क्वेश्चंस यहाँ से पूछा जाएगा। अब देखो बैकलाइट का स्ट्रक्चर पढ़ने का नीड नहीं है, मैं जो स्ट्रक्चर बनाया हूँ आप उनको ही पढ़िए, ठीक है, वो पढ़ते हो तो काफ़ी है, उसके अलावा कुछ भी पढ़ने का नीड नहीं है, टेक्स्ट बुक छूने का भी नीड नहीं है, ठीक है। तो आप उन सब चैप्टर्स को पढ़िए जो कि इंपॉर्टेंट है। फिलहाल ये जो पॉलीमर है ये आप हैंड रिटन नोट्स फॉलो कर सकते हो। बाकी पॉलिस्टर देख सकते हो, तो पॉलिस्टर भी एक पॉलीमर है, इसको हम लोग टेरिलाइन बोलते हैं या डैक्नो बोलते हैं। तो इसका मतलब रिएक्शन पढ़ने का नीड नहीं है, बस आप ये याद रखिए कि पॉलिस्टर को हम लोग टेरिलाइन बोलते हैं या डैक्नो बोलते हैं, ठीक है। बात करते हैं बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर, तो ये दो तरह के होते हैं, इसका आप नेम देख सकते हो। तो नाइलॉन टू एंड नाइलॉन सिक्स ये बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर के अंडर में ही आता है, ठीक है। बात करते हैं यूजेस, तो देखिए काफ़ी सारे बच्चे कॉन्फ्यूज होते हैं कि इसका यूज़ क्या होता है, इसका यूज़ क्या होता है। तो एग्जाम में मैं यही दिखाऊँ कि मैक्सिमम जो यूजेस के जो क्वेश्चंस होते हैं बस इन्हीं polymers से ही पूछे जाते हैं। पॉलीस्टाइरीन हो गया, पीवीसी हो गया, बैकलाइट हो गया, ग्लिप्टल हो गया, पॉलीप्रोपिन हो गया, तो आप इनके ही बस यूजेस पढ़ लीजिए, ठीक है, इसके अलावा पढ़ने का नीड नहीं है।
बाकी कुछ कुछ इंपॉर्टेंट मोनोमर एंड पॉलीमर है, लाइक अमाइनो एसिड का जो पॉलीमर है वो है प्रोटीन, न्यूक्लियोटाइड्स का जो पॉलीमर है वो है न्यूक्लिक एसिड, एंड ग्लूकोज का जो पॉलीमर है वो सेलुलोज। तो ये रहा पॉलीमर, इसको मैं काफ़ी समराइज्ड वे में लिखने का ट्राई किया हूँ, तो इनमें से ही क्वेश्चंस बनने वाला है। आपको टेक्स्ट बुक पढ़ने का नीड नहीं है। आपको करना क्या होगा, मैं ये जो हैंड रिटन नोट्स लिखा हूँ आप ये पढ़ लीजिए, ठीक है, एंड पी वाई क्यू कर लीजिए, chapter wise P Y Q जो होता है ना वो कर लीजिए, बस ये दोनों कर लेते हो तो नाइन्टी फाइव फाइव परसेंट आप कर ही लोगे, ठीक है। हो सकता है फाइव परसेंट क्वेश्चन ना हो आपसे, लेकिन नाइन्टी फाइव परसेंट क्वेश्चन हो ही जाएगा, ये मैं गारंटी बोल रहा हूँ। ये हैंड रिटन नोट्स ये और पी वाई क्यू कर लीजिए बस। आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताएं कि जो नेक्स्ट चैप्टर है किसके ऊपर मैं हैंड रिटन नोट्स अपलोड करूँ। देखिए मैं जो भी हैंड रिटन नोट्स अपलोड करता हूँ मैं ट्राई करता हूँ कि मैक्सिमम क्वेश्चंस यहाँ से कवर हो जाए, इसके अलावा कुछ पढ़ने का नीड नहीं है, क्योंकि एग्जाम के टाइम पर आपके पास उतना समय नहीं रहेगा कि हर एक चैप्टर को मैं ढंग से रिवाइज़ कर सकूँ। तो एटलीस्ट ये सारे जो चैप्टर्स है जो कि लगभग थोड़ा बोरिंग टाइप का होता है एंड बच्चे स्किप करते हैं, तो उसको मैं ट्राई कर रहा हूँ कि इसका हैंड रिटन नोट्स आपको मिल जाए ताकि आपको समझ में आ सके हाँ यहाँ से क्वेश्चन बनने वाला है। तो आप लोग कमेंट करके जरूर बताएगा कि किस टॉपिक के ऊपर आपको हैंड रिटन नोट्स चाहिए एंड इसके रिगार्डिंग कुछ भी डाउट है आप लोग कमेंट जरूर कर सकते हो। बाकी कैसे एक्सेस करना होगा, EDULAVYA एप्लीकेशन को आपको इंस्टॉल करना होगा, फोल्डर में जाइए डब्ल्यू बी जे या I T J and वहाँ पर आपको केमिस्ट्री का फोल्डर दिखेगा, ठीक है।